नमस्कार आप दोस्तों हिंद वोईस में आपका स्वागत है मैं हूं कराम उत्तरप्रदेश से एक वीडियो ऐसा सामने आया है बड़ी तेजी के साथ सोशल मीडिया पर कलवास से वारेल हो रहा है जिसमें एक बाबा अपने भक्तों को जो परसाद खिला रहा है खिचडी वा माहमारी चल दी है लागों लोग मर चुके हैं और पिछले साल आपने देखा होगा कि एक कम्यूटी को किस तरह से परिश्चान किया गया था कुरोना के नाम पर वो अगर खाली प्लेट खाने से बचीव प्लेट को जीब से चाट कर साफ कर रहे थे जो उनके एकोडिंग उसको भी कहा गया कि थूख लगा कर करोना फैला रहे हैं एक पुरानी वीडियो उठाई कहीं से और जिसमें एक सक्स थूख लगा कर फल उको गिन रहा था उसके आदा थी जैसे नोट को लगा कर थी उसे भी कहा गया कि करोना फैला रहा है उसके भी तमाम उस पर कारवाई इसको भी सोशल मीडिया पर वारयल किया गया। उसके बाद हम इई देखने को मिला कि शादी में कुछ लड़के जो नान बना रहे थे वो थूक यह पानी लगा कर जिस तरह से भी यूज करते हैं उनकी वीडियो भी viral की गई कि ये भी थूक लगाकर नان बना रहे हैं अगर वो उर्दू वाले ना हुआले थे तो उनकी पहले पिटाई की गई उर्ज के बाद वीडियो viral की गई लेकिन यहां इस बाबा की वीडियो viral आने के बाद गोधी मीडिया के मुँपर ताला लगा हुआ है और भक्तों ने अपनी कन्नी काट ली है इस मामले से मैं पुरा मामला वता हूँगा कहां कहा है और वीडियो कहां से वाइरल हुई लेकिन उस पर जानने से पहले अपील है मेरी आप से कि अब अभी तक आपने हिंदो वो इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब ज़रू करें साथी वीडियो करें फेस्बुक पर देख रहे है तो फेस्बुक पेज को फॉलो कर सकते हैं चलते है इस खबर की तरफ तो खबर आ रही है उत्तरप्रदेश के मथुरा से यहाँ पर राधाकुंड राधाकुंड बदी फेमस जगा है यहाँ पर एक बाबा का वीडियो इस वक्त पूरी तरह से सुर्कों में शोशल मीडिया पर खूब लोग उस पर आरूप लगा रहे हैं इस बाबा का नाम बाबा प्रान किर्शन दास महराज है जो की शिरी धाम राधाकुंड में बेला वाले बाबा के नाम से मशहूर हैं बहुत ज़्यादे परसिद हैं और राधाकुंड के साथ साथ देश भर में उनके हजारों भक्त बता जा रहे हैं उनका ये कहना कि हजारों शिष्चे हैं मेरे उनके अनुसार और उनकी फैन फॉलिविंग काफी है, काफी लगी रहती है उनके इस आश्रम में तो यहाँ पर जो वीडियो वाइरल हो रहा है उसमें साफ साफ आप लोगों को देख सकते हैं कि बाबा जो है अपने मुह से लगा रहा है, खेचडी का अपरसाद अपने भक्तों को शिष्चों को बाट रहा है और यह प्रमपरत बहुत सालों से चल रही है, ऐसा उनका कहना ह ऊटाता नहीं, किसी की शरद दबर ओना फाल उठाता नहीं, लेकिन करोना का टाइम चलना है जहां पर लोग छोने से भी मना करेंके दूसों से, शोसल डिस्टेंस का गया है लेकिन यहां पर मुझ से मुझ लगा कर वो भी हजार लोगों में वितरन कोई चीज की जारी है, तो अंदाज लगा लीजी अगर किसी को कुछ हो गया और अगर हो भी गया हो तो इस बात की क्या पुष्टी है कि वहां से नहीं हुआ होगा, बहुत सारे सवाल है, कोई पूछी नहीं रहे, बाबा के भक्तों से जब बात की गई तो उन्होंने मीडे से का कि बाबा किर्शनदास को वह इश्वर के सम्मान सम्मान देते हैं, बगवान की तरह उन्हें मानते हैं, और बाबा प्राण किर्शनदास उनके गुरु है, इनकी सेवार सम्मान करना हमारे अद्देश्च है, व वो तो बाबा की कभी अपनी बुराई कर नहीं सकते हैं, चाहिए वो राम रहीम हो, चाहिए वासा राम हो, चाहिए वाले बाबा हो, तो कोई भग अपने गुरु की तो खासकर बुराई नहीं करता है, करनी भी नहीं चाहिए, उनसे बहुत कुछ सेहने को मिलता है, लेकिन य अजारा लोगों ने वीडियो बनाई उसके बाद उन वीडियो के जरी नफरत खलाई गई और एक कम्मिनिटी को बन नाम करने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई है तक कि सबजी वाले ठेले वाले एक आम आदमी कहीं बाहर से काम से लोटा है तो उसे भी शक्की नज़ों से ऐस दिखा गया है कि पता नहीं वो करोना लेकर आगा है कि अपने साथ में और मीडिया का तो हल पूछे भी मत करोना बंग, करोना जयान, जमात का आगा, दुनिया भर के शब्दों से नवा जा गया लेकिन वासला जब उस तरफ का आ जाता है तो उसके बाद फिर चुपी साध ले जाते है, आप लोग आगे नहीं निचे कमेंट कर सकते हैं, यहाँ पर मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन जो खबर है उसे दिखाना ज़रूरी था, तेजी के साथ ये सोचल मीडिया पर इस वक्त चर्चा का विश्य बनाया है वीडियो, आप लोग निचे कमेंट किजेगा और उस खबर को ज़्यादा सो ज़्यादा शेयर किजेगा दोस्तों मिलते हैं फिर किसी और एपिसोड में